नमस्कार, DD Himachal की इस खास पेशकश में एक बार फिर आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं आज की बात, मैं हूं आपके साथ धर्म प्रकाश और आज की बात में आज हम बात करने वाले हैं इनर हैप्पीनेस के बारे में। आधुनिक जीवन चुनौतियों से भर गया है। हमारा जीवन जितना ज़्यादा आसान होता जा रहा है, उतना ही ज़्यादा मानसिक तौर पर, सामाजिक तौर पर मुश्किलों से भी हम घिरते जा रहे हैं। और इन मुश्किल हालातों में खुद को कैसे नियंत्रण में रखा जाए, कैसे एक आंतरिक प्रसन्नता का एहसास अपने आप को करवाया जाए, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी चुनौती आज के आधुनिक दौर में हर आम आदमी के सामने पेश आती नजर आ रही है। इससे निपटने के लिए बहुत सारे रास्ते हैं, बहुत सारे आयाम हैं, बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन उसके बारे में जानकारी लोगों को बहुत कम होती है। आज के वक्त में खुश रहना भी एक कला बन गई है और इस कला को बखूबी समझने वाले एक कलाकार हमारे साथ इस खास कार्यक्रम में आज मौजूद हैं। स्वागत कीजिए हमारे खास मेहमान डॉक्टर अरुण भारद्वाज जी का।
नमस्कार धर्म प्रकाश जी और नमस्कार आपके ऑडियंस को भी, सबको नमस्कार।
बहुत बहुत स्वागत है डॉक्टर साहब इस खास कार्यक्रम में एक बार फिर दूसरी बार आप DD Himachal में इस कार्यक्रम में हमारे दर्शकों के साथ जुड़ रहे हैं। इनर हैप्पीनेस की हम आज बात करेंगे, आंतरिक प्रसन्नता, एक संतुष्टि कैसे अपने आप को हासिल की जाए, कैसे इसको, इस आयाम को अपने जीवन से जोड़ा जाए, ये आज बहुत बड़ी चुनौती आज के जीवन में लोगों के सामने पेश आती है।
हाँ जी। जी हाँ।
उस पर हम विस्तार से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले दर्शकों को थोड़ा सा आपका हम परिचय दे दें। डॉक्टर साहब एनआईटी हमीरपुर से बीटेक हैं, साथ ही साथ कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी से इन्होंने पढ़ाई की है, एमबीए किया है। और माना ये जाता है कि नॉर्मली जब इस तरह की पढ़ाई करके कोई इंसान आगे बढ़ता है, कोई युवा आगे बढ़ता है, तो उसी क्षेत्र में मैनेजमेंट हो या फिर इंजीनियरिंग हो, उसमें वो अपना करियर परसू करता है। लेकिन आपके केस में थोड़ी सी चीज़ें अलग हैं। आपके केस में आप मैनेजमेंट और इन सब चीज़ों को, इंजीनियरिंग को छोड़कर हैप्पीनेस की तरफ जा रहे हैं और हैप्पीनेस की तरफ इतना आगे बढ़ गए हैं कि आपने इसमें ऑफिशियली डॉक्टरेट की जो उपाधि है वो हासिल की है। इनर हैप्पीनेस, हैप्पीनेस इंजीनियरिंग और ये सारी टर्म्स आपने यूज़ की हैं अपने रिसर्च में भी।
हाँ जी।
आप थोड़ा सा रिसर्च के बारे में बताइए और थोड़ा सा अपने बारे में कि ये मैनेजमेंट और इंजीनियरिंग से हैप्पीनेस की तरफ खुद जाना और लोगों को ले जाने का जो तरीका, जो मानसिकता है, जो आइडिया है, वो कहाँ से जनरेट हुआ? थोड़ी सी अपनी जर्नी के बारे में सबसे पहले।
थैंक यू. पहले तो धन्यवाद, इतनी अच्छे से आपने इंट्रोड्यूस किया इस टॉपिक को। और मुझे सी मुझे लगता है जितनी भी हमारी एजुकेशन होती है, जितना भी हमें पढ़ाया जाता है, we are taught how to make a living, but we are not taught how to live.
Great,
अपनी जीविका को कैसे चलाना है ये तो सिखाया जाता है, लेकिन जीवन सफलतापूर्वक कैसे जीना है, खुश होके कैसे जीना, वो कभी नहीं बताया जाता।
बिल्कुल।
आइए एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट करते हैं और मैं आप सबसे भी जो दर्शक हैं पूछना चाहता हूँ, क्या आप खुश जीवन बिताना चाहते हैं?
हाँ, Of course.
Of course everybody, yes, right. हाँ, अब मैं आपसे एक प्रश्न पूछता हूँ।
हाँ।
आप जो भी आपके मन में पहला उत्तर आएगा वो दीजिएगा, दर्शक भी हमारे साथ पार्टिसिपेट कर सकते हैं और मुझे बताने की ज़रूरत नहीं, आप बस मन में सोचिएगा, क्या आज आप खुश हैं?
हाँ। ठीक है।
Are you having a happy day today, good day today? तो जो भी आपका आंसर है, पहला वाला प्रश्न तो सुगम है, आसान है कि आपका अच्छा दिन रहा या नहीं रहा।
हम्म। हाँ।
अब मेरा दूसरा प्रश्न आपसे है, वाई, क्यों? अगर आप कह रहे हैं कि आपका दिन अच्छा रहा, क्यों ऐसा कह रहे हैं? और अगर आप कहें नहीं अच्छा नहीं रहा तो क्यों? तो हम लोग सब खुश होना तो चाहते हैं, लेकिन हमने कभी तवज्जो नहीं दी इस बात पे, कभी इस बात पे ध्यान नहीं दिया, कभी इस बात पे मनन नहीं किया कि हम लोग हैप्पीनेस का पैरामीटर्स क्या हैं हमारे, किन बातों को हम परसू करें कि हम फील करें कि आ, वाह मेरा दिन जो है वो आनंद में बीत रहा है।
हाँ। हम्म।
तो जब ये बात मुझे आने लगी जहन में, एक और बात भी साथ में चल रही थी। जब हम लोग पहली बार जॉब में ज्वाइन करते हैं और खूब आपको पैसा मिल रहा है, मैं यूएस में रहता था, तो आपके पास पैसा भी है, आप यंग हैं, and you want to utilize that money, आप हर तरह के जो प्लेजर हैं उनको पाना चाहते हैं जीवन में, जो क्विक सुख होते हैं उनको पाना चाहते हैं।
ओके। हम्म। हाँ।
तो मुझे लगता है जीवन के ना तीन आयाम होते हैं। पहला होता है सुख की खोज, कि पैसा है, जो करना चाहते हैं वो करो और अपने जो सेंसेस हैं, हमारी इंद्रियां हैं, उनको संतुष्ट करके सुख का अनुभव करो।
हाँ। हम्म।
फिर थोड़े समय के बाद में लगने लगता है कि ये सब कुछ तो हो रहा है, सुख का अनुभव तो किया जा रहा है, लेकिन इसका सबका पर्पस क्या, मैं अपनी लाइफ के लिए क्या कर रहा हूँ।
हाँ। हाँ।
फिर सडनली ये जहन में आया कि नहीं नहीं, जीवन में ना कुछ लक्ष्य होने चाहिए और उन लक्ष्यों की प्राप्ति होनी चाहिए, है ना। और लक्ष्य होने चाहिए, आप फैमिली के बारे में लक्ष्य होने चाहिए, फाइनेंसेस के साथ में लक्ष्य होने चाहिए, कैरियर की प्रोग्रेशन के बारे में लक्ष्य होने चाहिए।
हम्म।
तो जो दूसरा फेज लाइफ का शुरू हुआ, मैं उसको कहता हूँ pursuit of success, Right.
okay.
और उसको आप कह सकते हैं कि लक्ष्यों की प्राप्ति का दूसरा चरण जीवन का।
हम्म।
फिर ऐसा ही समय निकल गया, मैं कई सारी मल्टीनेशनल कंपनीज के साथ भी काम करने लगा। और फिर एक समय ऐसा आया जब लगने लगा कि जीवन में सफलता तो है,
हम्म।
लेकिन जीवन का अर्थ क्या है, मेरे जीवन का अर्थ, मैं यहाँ क्यों हूँ, मैंने जीवन में इस दुनिया के लिए, बाकी लोगों के लिए क्या कंट्रीब्यूट किया। तो मुझे लगता है कि हम सबके जीवन में वो तीसरा चरण फिर आता है जब हम कहते हैं कि सुख तो है, सफलता भी है, लेकिन जीवन का अर्थ क्या है।
हम्म।
और मैं उस तीसरे चरण को कहता हूं परस्यूट ऑफ सिग्निफिकेंस, है ना, लाइफ ऑफ सिग्निफिकेंस हम लोग जीना चाहते हैं, परस्यूट ऑफ हैप्पीनेस।
ओके। हम्म।
तो लगने लगा कि जीवन में ये सफलता, पैसा कमाना, इससे बियॉन्ड भी कुछ है, तो वो क्या है।
हम्म।
और एक गज़ल की ना मुझे दो लाइनें याद आ रही हैं कि यूं तो गुजर रहा है हर पल खुशी के साथ, लेकिन कुछ कमी सी क्यों है ज़िंदगी के साथ।
हाँ। वाह।
तो हम सब के जीवन में ऐसा एक, <laughs> एक ध्यान रहता है कि कुछ तो कम है और हम उसको पाना।
हाँ।
तो मैं चाहता था कि वो कमी जो महसूस हो रही है जीवन में वो क्या है।
सो अल्टीमेटली बहुत सारी किताबें पढ़नी शुरू कर दी, बहुत सारे लोगों से बात करनी शुरू कर दी, और मैं आपसे भी यही प्रश्न पूछता हूँ कि आप जो भी करते हो एज अ मनुष्य, हम जो भी करते हैं क्यों करते हैं बताइए।
हम्म। हम्म।
अगर आज हमारी ये बातचीत भी हो रही है या हम किसी मित्र से मिलते हैं, क्यों?
हम्म।
हमारे जो एक्शंस हैं, हमारे जो कर्म है, उनका पर्पस क्या है बताइए। अब आप कहेंगे कि you know आज प्रोग्राम करना है, प्रोग्राम अच्छा होगा, तो फिर मैं पूछूंगा क्यों?
हाँ।
तो आप बोलोगे अच्छा प्रोग्राम होगा तो
खुशी होगी, काइंड ऑफ सक्सेस, वो फीलिंग जो आती है, मतलब अल्टीमेटली हमारा हर एक्शन लीड वहीं पे करता है कि हमारी जो आत्मसंतुष्टि है उस एक्शन को लेकर वो सर्वोपरि होनी चाहिए, और अगर उसमें थोड़ी सी भी कमी नज़र आती है तो कहीं ना कहीं हमें मानसिक तौर पर वो अच्छा महसूस नहीं करवाता है।
है ना, नहीं होता।
आपने अब पैसों की बात की, यूएसए की बात की, मटेरियलिस्टिक चीज़ें कितना अहम रोल प्ले करती हैं इसमें? क्योंकि जैसे ये शब्द जो हैं कि मैं जो कर रहा हूँ वो क्यों कर रहा हूँ या मैं कहाँ जाना चाहता हूँ, यौगिक कल्चर जो है, योग साधना की जब हम बात करते हैं, उसमें भी काफ़ी हद तक ये सेम चीज़ें रहती हैं।
हाँ जी, हाँ जी,
तो कहीं ना कहीं उससे जुड़ाव एक तरह से नज़र आ रहा है कि ये चीज़ें वहाँ पर कनेक्ट कर रही हैं। मटेरियलिस्टिक चीज़ों का रोल कितना रहता है इस सब में?
बिल्कुल। तो पहले तो जुड़ाव है या नहीं? यस, हाँ है।
हम्म।
जब भी हम भारतीय लोग भारत से बाहर जाते हैं तो हमें यही पूछा जाता है कि आप लोगों ने कंट्रीब्यूट क्या किया है वर्ल्ड में, और हम जाते हैं अध्यात्म के ऊपर, कल्चर के ऊपर, फिर सडनली याद आता है कि इस बारे में तो हमें कभी बताया नहीं गया, पढ़ाया नहीं गया।
हम्म। हाँ। हाँ।
तो इसलिए मेरा जो रिसर्च का टॉपिक है वो भी एंशिएंट विजडम ही रहा है, और उसमें जो मटेरियलिस्टिक कल्चर की या अर्निंग की बात कही गई है, ये कहा गया है कि पैसा कमाना बुरी बात नहीं है, पैसा हमारी जीवन की ज़रूरतों को पूरा करता है, लेकिन एक तो वो जिस ढंग से कमाया जाए वो ढंग अच्छा होना चाहिए, और जहां आप उसको खर्च करें वो भी अच्छे कार्यों के लिए खर्च करें।
ओके। हाँ।
तो अगर वो धर्म के फ्रेमवर्क में कमाया गया और धर्म के फ्रेमवर्क में खर्च किया गया तो बुरा नहीं है।
हम्म।
अब जो पैसे की बात आती है ना, उसमें मुझे जब मैं अपनी रिसर्च कर रहा था एक बहुत इंटरेस्टिंग अनुभव हुआ जो मैं आपके साथ और दर्शकों के साथ शेयर करना चाहता हूँ।
बिल्कुल। हाँ।
पैसा, क्या पैसा खुशी देता है? अब सोचिए कि आप रेगिस्तान में फंस गए, आपकी गाड़ी खराब हो गई अनफॉर्चुनेटली, और आपके पास एक करोड़ रुपया पड़ा है।
हाँ। हम्म।
भूख से प्यास से आपको बिल्कुल बहुत मुश्किल हो रही है, ऐसा लग रहा है कि जीवन अब त्यागने पड़ेंगे। एक करोड़ रुपया है, क्या उस पैसे का मूल्य है?
हम्म। कोई मूल्य नहीं।
नहीं। और कोई व्यक्ति आता है पानी की बोतल लेके, आप उस एक करोड़ रुपए को जो आपने पूरे जीवन में कमाया है एक पानी की बोतल के लिए दे देंगे।
हम्म।
इसका मतलब यह हुआ कि पैसा का मूल्य नहीं है, जो आप पैसे से पा सकते हो उसका मूल्य है।
ज़रूरत, हाँ, ज़रूरत जो आपकी है।
लेकिन अभी पॉज कीजिएगा, रुकिएगा।
हाँ।
आपके पास पैसा है, आप भोजन खरीद सकते हो, लेकिन आपको भूख नहीं लग रही, या तो भूख <laughs> भूख लग रही है लेकिन डाइजेशन नहीं हो रही है।
हाँ।
तो इसका मतलब पैसा है उसकी वैल्यू नहीं, जो आप उससे खरीदते हो उसकी वैल्यू है, जो खरीदते हो उसकी भी वैल्यू नहीं है।
हम्म।
क्या उस खरीदी हुई चीज को आप उपयोग कर सकते हो अपने जीवन में, उसकी वैल्यू है। लेकिन आपने खाना खा लिया लेकिन तबीयत खराब हो गई, अनुभव अच्छा नहीं रहा, तो पैसे की वैल्यू रही क्या?
नहीं रही। इसका अर्थ क्या हुआ?
परमुटेशन कॉम्बिनेशन चल रहे हैं।
परम्यूटेशन का बस लास्ट वाला है ये।
हाँ।
पैसा उससे जो चीज़ खरीदी गई उसकी वैल्यू है, लेकिन जो चीज़ खरीदी गई उसके उपयोग में लेकर आ सकते हैं क्या आप, उसकी वैल्यू है। और अगर उपयोग में लाई, क्या आपको उससे आनंद मिला या नहीं मिला? अगर आनंद मिला तो पैसे की वैल्यू हुई, और नहीं मिला
अल्टीमेट हैप्पीनेस तक ही बात जाती है step By step.
ultimate. It's all about कि आपको एक्सपीरियंस क्या हुआ। और ये इतनी अच्छी डेफिनेशन है, मैं चाहूँगा आप सब लोग इस पर थोड़ा सा मनन कीजिए, क्योंकि मैं एक बार ऋषिकेश में था और ये सच्ची घटना है।
हाँ।
दो भिखारी बेगर्स, वो गंगा के तट पे बैठे हुए थे।
हाँ।
फकीर कह लेते हैं उनको, बेगर्स नहीं कहते, वो गंगा के किनारे बैठे हैं। तो एक ने देखा कि आज उसको बहुत सारा धन मिला है, उसने दूसरे के में देखा डब्बे में, उसमें कोई पैसे नहीं थे।
हम्म।
उसने अपना हाथ डाला, गिने भी नहीं वो पैसे, बस ऐसे डाला और दूसरे के हाथ डब्बे में वो पैसे डाल दिए, कहा मुझे आज ज़्यादा मिले, तुम्हारे पास नहीं है तो ये लो।
हम्म।
अब देखिए उसने जो बांटा उसको कितनी खुशी मिली।
हम्म।
तो जब तक हम धन को उपयोग में लाके अपने जीवन में अच्छे एक्सपीरियंसेस नहीं क्रिएट करते, तो मुझे लगता है धन का कोई माने ज़्यादा नहीं, मटेरियलिस्टिक वेल्थ का कोई माने नहीं। तो आपके पास जो है उसको अनुभव करना शुरू कर दीजिए और देखिए कि उससे आप अपने लिए पॉजिटिव सकारात्मक अनुभव कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो मटेरियलिस्टिक वेल्थ की ज़रूरत है।
पर इन सब चीज़ों के, इन सब बातों में अगर एक कॉमन मैन की मैं बात करूं, वो कहाँ पर लैक कर रहे हैं?
हाँ जी,
उन्हें ये जानकारी, उन्हें ये समझ इतनी क्यों नहीं है? क्योंकि वो हैप्पीनेस के पीछे भाग तो रहे हैं, पर उन्हें खुद नहीं पता कि वो असल में हैप्पीनेस के पीछे भाग रहे हैं।
हाँ जी,
वो चीज़ों को एम कर रहे हैं और जहाँ पर वो नहीं पहुँच पाते वहाँ पर वो थोड़ा सा डिप्रेशन में चले जाते हैं।
बिल्कुल
और वही डिप्रेशन, जैसा कि मैंने शुरुआत में कहा, आज के आधुनिक दौर में जीवन का सबसे बड़ा चैलेंज बन रहा है।
बिल्कुल,
लोग कहाँ पर लैक कर रहे हैं? क्या उन्हें उस बारे में प्रॉपर गाइडलाइन नहीं मिल रही, या उन्हें रिसोर्सेज ऐसे अवेलेबल नहीं है जो उन्हें इतनी समझ दे सके? और आप तो क्योंकि डॉक्टर ऑफ हैप्पीनेस भी हैं, ऑफिशियली डॉक्टर ऑफ हैप्पीनेस हैं, इसका आपके पास पेटेंट है, ट्रेडमार्क भी है डॉक्टर ऑफ हैप्पीनेस का।
<laughs> ट्रेडमार्क भी है।
लोग कहाँ पर लैक कर रहे हैं?
इतना सिंपल है ये। जीवन में बहुत सारी चीज़ें इतनी सिंपल है ना, लेकिन आसान नहीं है।
हम्म।
और मैं सिंपल वाली बात बताता हूँ, आसान आपको फिर करना होगा उसको प्रैक्टिस में लेके आने के बाद में। हैप्पीनेस की, आनंद की एक बहुत ही सिंपल सी जो डेफिनेशन है वो ये है कि हम जो एक्सपेक्ट करते हैं लाइफ से, लोगों से, रिलेशनशिप से, संबंधों से, उस एक्सपेक्टेशन और रियलिटी में गैप कितना है।
ओके।
अगर हमारी एक्सपेक्टेशन जैसे रियलिटी हो जाए तो हम खुश हो जाते हैं, और अगर एक्सपेक्टेशन यहाँ है और रियलिटी यहाँ है तो हम दुखी हो जाते हैं।
हाँ,
तो अब हम रियलिटी को तो चेंज नहीं कर सकते, अपनी एक्सपेक्टेशन को एडजस्ट करने की बस ज़रूरत है।
कम कर सकते हैं।
और जहाँ पे हमने अपनी एक्सपेक्टेशन दृढ़ निश्चय के साथ में अपना कर्म पूरे जोरों से करना चाहिए, लेकिन उसके बाद में जो मिले वो एक्सपेक्टेशन को रियलिटी के साथ मैच करना, जो I think Gita में भी यही कहा गया, और इतने सिंपल सा फार्मूला है लाइफ को हैप्पी रखने का।
हाँ,
मैं आपको ना एक छोटा सा अनुभव, एक, एक नुक्ता बताना चाहता हूँ, युक्ति बताना चाहता हूँ, है ना, नुस्खा।
नुस्खा। हाँ।
देखिए, हम पैसे से, श्रम से पहले मेरे पास पैसे नहीं थे तो मैं ज़मीन पे सो जाता था और कहते हैं कि सो जाते हैं फुटपाथ पे अखबार बिछाकर, मजदूर कभी नींद की गोली नहीं खाते।
हम्म। क्या बात है।
तो ज़मीन पे भी नींद आ जाती थी। फिर पैसे आ गए थोड़े से तो कहा कि हम ज़मीन पे क्यों सोए, गद्दे पे सोएंगे, गद्दा ले लिया।
हम्म।
फिर उसके बाद कहा और पैसे आ गए, अब तो हम बेड खरीदेंगे, तो बेड भी ले लिया।
हम्म।
अब और ज़्यादा पैसे आ गए, हमने कहा सिंपल वाला बेड क्यों, नक्काशी वाला बेड लेंगे। अब बेड तो नक्काशी वाला आ गया भाई साहब, लेकिन नींद नहीं आ रही है।
हाँ, नींद उड़ गई।
तो बेड का खरीदना सुख है और बेड पे आपको शांतिपूर्वक नींद आती है कि नहीं, वो आनंद है। और अगर आपने सुख और आनंद के इस भेद को जान लिया और सुख को छोड़ के आनंद की प्राप्ति के लिए यत्न करने लग गए तो मुझे लगता है कि जीवन बहुत खुशनुमा हो जाएगा।
हम्म। खुशनुमा होगा। थोड़ा सा हम ब्रॉड लेवल पे बात करते हैं। एक happiness of index, happiness index आता है वर्ल्ड लेवल पर, बहुत सारी कंट्रीज़ को रैंक किया जाता है।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी,
इंडिया का नंबर काफ़ी आगे है उसमें। भूटान एक कंट्री है हमारे बगल में, हमारे पड़ोस में, वहाँ उसके स्टैट्स काफ़ी बेहतर हैं हैप्पीनेस इंडेक्स में।
हाँ जी, हाँ जी,
क्या वो चीज़ें हैं जो भूटान कर रहा है हम नहीं कर पा रहे? क्या हमें सीखने की ज़रूरत है, या फिर ये आ, सिर्फ मेंटालिटी है, मेंटालिटी की बात रह जाती है, कोई स्टेप्स नहीं है, कोई उसका फॉर्मूला नहीं है? अगर है तो वो क्या है जिसे हम सीख सकते हैं?
ज़रूर। पहले तो फार्मूला है तो ये बड़ी उम्मीद जगनी चाहिए इससे सबको।
ओके।
और मैं चाहूँगा कि अगर हमारे ऑडियंस में आज अगर कोई भी पॉलिटिकल लीडर, इन्फ्लुएंसर, ब्यूरोक्रेट्स, कोई जो सोसाइटी में कुछ इम्पैक्ट क्रिएट कर सकते हैं, वो अगले वाले दो लाइनों को ज़रूर से सुने और उस पर मनन करके मेरे को लगता है कि हिमाचल के लिए भी ज़रूर कुछ करें आप।
हाँ। हाँ। हम्म। हाँ। हाँ। हम्म।
जो भूटान का कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें भूटान के राजा ने अमेंडमेंट करा के एक लाइन डलवाई थी कि if government can not make people of our state happy, there is no purpose for government to exist.
हम्म। okay. हाँ। वाह।
आप देखिए भारत जैसे देश में जहाँ पे प्रॉब्ली 50 परसेंट फोर्टी परसेंट लोग तो बेचारे रोटी पानी के चक्कर में ही है, गरीबी की रेखा से नीचे हैं, वहाँ पे जीडीपी को मेजर करने का क्या मतलब है?
हम्म। हम्म।
कहा जाए कि जीडीपी इतने परसेंट हो गई है, उस जीडीपी को तो सिर्फ दो चार पाँच परसेंट लोग कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, पचास प्रतिशत को तो अभी रोटी पानी की चिंता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो भूटान में क्या पर्पसफुल इंटेंट के साथ में राजा जो थे वहाँ के, उन्होंने कहा कि देखिए जब आप किसी से पूछते हो, या तो आप अपने बच्चे से पूछते हो तुम नए कॉलेज में गए हो, कॉलेज कैसा है, टीचर कैसा है, पढ़ाई कैसे हो रही है, रूम्स कैसे हैं, एनवायरनमेंट कैसा है, फ्रेंड्स अच्छे हैं कि नहीं है, या तो आप उनसे पचास क्वेश्चन पूछ सकते हो, या आप अपने बच्चे से सिर्फ एक प्रश्न पूछो, बेटा तू नए कॉलेज में गया है, तू खुश तो है ना?
हम्म। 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 हम्म।
अगर उत्तर हाँ है तो सब चीज़ों का आपको पता चल गया।
हाँ।
तो भूटान ने इस हैप्पीनेस को वो क्वेश्चन बना लिया कि अगर हमें बिल्कुल जो ज़मीनी लोग हैं सबकी खुशी के बारे में प्रॉस्पेरिटी के बारे में सोचना है तो जीडीपी जो है वो सही बेहतर मेजर नहीं है।
हाँ।
हमें हैप्पीनेस को इंडेक्स बनाना पड़ेगा। और by the way I just want to leave because you know happiness बहुत बहुत कॉम्प्लेक्स कॉन्सेप्ट कई बार हम बना लेते हैं। तो भूटान ने उसको नौ डायमेंशंस में मेजर किया है।
ओके।
भूटान ने एक उसमें डायमेंशन रखा है कल्चर एक रखा है स्पिरिचुअलिटी इकोनॉमिक्स और हेल्थ केयर और बाकी भी है। लेकिन वो ये भी मॉनिटर कर रहे हैं कि हमारे गाँव में जो त्यौहार होते थे क्या उनकी संख्या कम होती जा रही है? क्या उसमें आने वाले लोगों की संख्या कम हो रही है? और अगर ऐसा हो रहा है तो वो कहीं ना कहीं हमारी जो सोसाइटी है उसको नेगेटिवली इम्पैक्ट करेगा।
ओके।
तो जैसे ही वो इंडेक्स नीचे जाता है कि हाँ मेले त्यौहार कल्चर का इंडेक्स तो उसके लिए फिर इंटरवेंशन शुरू हो जाती हैं।
कैसे? नेगेटिवली कैसे? जैसे कल्चर की आपने बात की, मेले त्योहारों की बात करी, उसमें लोगों की भागीदारी उनके मेंटल हैप्पीनेस से कहाँ कनेक्ट करती है, और अगर उसमें भागीदारी कम हो रही है तो हैप्पीनेस इंडेक्स डाउन कैसे जा रहा है?
हाँ जी। हाँ जी। क्योंकि जब जब जैसे मैं आपसे पूछता हूँ on a scale one to ten are you happy तो सपोज कीजिए आप कहते हैं कि नहीं तो मैं पूछूँगा क्यों?
हाँ। हम्म। हाँ।
So second question they ask is क्यों?
वाई हाँ।
वाई तो वाई में मुझे पता लग जाएगा। और आप मुझे वो अगर आप किसान हैं तो आप बताएँगे कि मेरे फसलों में फसल अच्छी नहीं हो रही है मुझे बीज अच्छा नहीं मिल रहा है पानी नहीं मिल रहा है इरिगेशन नहीं प्रॉपर हो रही है।
हाँ। हाँ।
तो ये जो क्यों है हैप्पीनेस का क्यों वो आपको बिल्कुल सर्जरी करके बता देगा कि एक्चुअल प्रॉब्लम कहाँ है।
कहाँ पर है?
तो अगर आप सोसाइटी के डिफरेंट वर्ग से यही प्रश्न पूछ रहे हैं are you happy and if you are then why ताकि उन चीज़ों को प्रमोट किया जा सके and if you are not then why और उन चीज़ों को एड्रेस किया जा सके। तो हम
ठीक है, मतलब उन कल्चरल इवेंट्स में वो इसीलिए पार्टिसिपेट कर रहे हैं because they are happy inside and they want to be gather there. और
हाँ देखिए हमारे अपने बचपन की सोचिए ना वी वर मोर इंटरडिपेंडेंट एक दूसरे के ऊपर हम लोग डिपेंडेंट थे तो हम लोग ह्यूमन बींग्स को कंपनी को एंजॉय करते थे।
हाँ। ओके।
आज मैं कहता हूँ मुझे किसी की ज़रूरत ही नहीं है, मुझे क्या ज़रूरत है किसी और के साथ, मैं तो अपने आप में ही खुश हूँ। एंड then क्या होता है, जब तक समय अच्छा रहता है तो बहुत अच्छी बात है, जब बुरा आता है तो हम लोग फिर अनफॉर्चुनेटली जो नेगेटिव डिमेंशंस है लाइफ की, जैसा नशा, उसकी तरफ चले जाते हैं।
हाँ। परेशान हो जाते हैं। हम्म। हम्म।
तो मैं आ, आपके माध्यम से ये भी कहना चाहूँगा कि देखिए हम इतना ज़्यादा फोकस कर रहे हैं कि नशा जो है, जो लोग उसको बांटते हैं उनको पकड़ा जाए एंड ऑल, लेकिन हमने अभी तक ये पता करना शुरू नहीं किया कि अगर हम यूथ को कह रहे हैं कि आप नशा कर रहे हो, क्यों कर रहे हैं?
हम्म। हम्म।
Why do they feel unhappy in their life that they are going to something else?
हम्म।
जब जीवन में एकांकीपन होगा, खालीपन होगा और कोई खुश नहीं महसूस कर रहा होगा, तभी तो वो नेगेटिव वेन्यूज को देखेगा।
हम्म। बिल्कुल।
तो I think जो जो ये होल कॉन्सेप्ट ऑफ हैप्पीनेस है हम्म। इसको हमें एक नई दृष्टिकोण से देखना पड़ेगा। और मेरा जो रिसर्च था उसका आउटकम था हम्म। कि हमारे जीवन के आठ डायमेंशंस हैं।
हम्म।
देखिए हैप्पीनेस जो है इनर फीलिंग है, जैसे आपने कहा, तो मैं आपको हैप्पी नहीं कर सकता। अगर आप कहें मुझे नहीं होना है हैप्पी तो कौन कर सकता है?
हम्म।
लेकिन ये जो आठ डायमेंशन मेरे रिसर्च से निकल के आए थे और उसको मैंने हैप्पीनेस एक्रोनिम में डाला है, healthy mind and body.
Hmm.
A is amicable relationship, कि जब हम अच्छी रिलेशनशिप में होते हैं तो उससे खुशी का माहौल बनता है।
हम्म।
पी तो happiness, H A P P I, healthy mind and body, amicable relationship, purposeful life.
Okay.
हम कहते हैं हेल्थ इज वेल्थ, बहुत अच्छी बात है हेल्थ इज वेल्थ, पर अगर जीवन का पर्पस ही नहीं है, आप सुबह उठते हो और आप कहते हो मेरे जीवन में कुछ करने के लिए नहीं है, मुझे हेल्थ से क्या करना है, तो इसका मतलब हेल्थ वेल्थ से भी ज्यादा जीवन में पर्पस का होना है।
हाँ। पर्पस हो जाता है, बिल्कुल।
क्यों, किस कोई ऐसा कारण जिसकी वजह से मैं सुबह उठ पाऊं। Fourth P is progress in life. अगर हम लर्निंग नहीं करेंगे तो फिर हैप्पीनेस नहीं आ सकती है।
हम्म।
I stands for inter role harmony, कि हम जो है, मैं फादर भी हूँ, मैं मोटिवेशनल स्पीकर भी हूँ, मैं एक मैनेजर भी हूँ, मैं एक ब्रदर भी हूँ, मैं एक सन भी हूँ।
हम्म।
इन सब रोल्स को क्या हम अच्छे से निभा पा रहे हैं?
हम्म।
क्या हम अपनी वर्क और लाइफ के बीच में हार्मनी क्रिएट कर पा रहे हैं? बैलेंस नहीं, हार्मनी। तो ये आई है। एन इज नीडफुल प्रॉस्पेरिटी. हम लोग कहते हैं अरे पैसा, पैसा हैप्पीनेस के साथ जुड़ा हुआ नहीं। नहीं नहीं नहीं, अगर आपके पास आपकी नीड्स को फुलफिल करने के लिए भी पैसा नहीं है ना, फिर तो आप उसी के चक्कर में, रोटी पानी के चक्कर में ही रहोगे, हैप्पीनेस तो आप सोच भी नहीं पाओगे, है ना। तो नीडफुल प्रॉस्पेरिटी भी जरूरी है, ग्रीडफुल प्रॉस्पेरिटी डेंजरस है, नीडफुल जरूरी है, है ना।
ओके।
E stands for efficient use of time and energy. अगर आपको टाइम मैनेज करना नहीं आता तो जो बाकी की छह डायमेंशंस मैंने पहले बताई हैं आप उसको पूरा नहीं कर पाएंगे, और उसको पूरा नहीं कर पाएंगे तो हैप्पी नहीं रह पाएंगे। And the last one is stress management. जब जीवन में हमें लगता है कि हमारे पास करने के लिए बहुत कुछ है लेकिन साधन नहीं है, चाहे वो मेरा सामर्थ्य है चाहे मेरे पास पैसा नहीं, उससे स्ट्रेस का सृजन होता है। और जब हम स्ट्रेस को हैंडल नहीं कर पाते तो आपको पता है लाइफ में क्या होता है। बाकी की जितनी भी डायमेंशंस है ना, हेल्थ भी अफेक्ट हो जाती है, रिलेशनशिप भी अफेक्ट हो जाती है, फैमिली भी अफेक्ट हो जाती है।
फेल हो जाती है।
तो ये बाई डायरेक्शनल रिलेशनशिप है, द्विअर्था रिलेशनशिप। अगर ये छह डायमेंशन जो पहले बताई, रिलेशनशिप है, हेल्थ है, पर्पस है, उसको आप हैंडल नहीं करोगे तो वो स्ट्रेस देगा जीवन में। और अगर आपको स्ट्रेस हो रहा है किसी कारण से तो बाकी जीवन की डायमेंशंस को खराब कर देगा। तो इन आठ डायमेंशंस को बैलेंस करके रखना जीवन में, that's what I am calling engineering happiness. तो मैं आपको हैप्पी तो नहीं कर सकता, लेकिन मैं आपको इस बात के लिए तो मदद कर सकता हूं कि इन आठ डायमेंशंस को अच्छे से कैसे बुन के रखें, रिलेशनशिप को कैसे अच्छा करें, है ना। और अगर ये आठ डायमेंशंस हम अच्छे से बुन के रखेंगे अपने जीवन में तो आनंद की अनुभूति होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी डेफिनेटली।
लेकिन जैसे आपने कहा कि इंसान अकेला रहता है, वो कहता है मुझे दुनिया की परवाह नहीं, मुझे किसी की ज़रूरत नहीं, मैं खुश हूँ जब तक वक्त अच्छा है, और वक्त ख़राब आने के बाद वो डिप्रेशन में चला जाता है।
हाँ जी।
तो टेक्निकली क्या इसका ये मतलब है कि ये सारी चीज़ें सिर्फ आपके साइकोलॉजिकल हैं या ये इसका रिलीजियस एंगल भी कोई है या फिर इसके अलावा भी कोई आ, आ, इसके कोई आयाम है? क्योंकि at the end of the day ये तो है तो हमारा हमारी सोच ही, हमारा मेंटल बैलेंस ही। अगर हम सोच रहे हैं कि I am happy with my life, I am happy with this situation, this scenario, तो आप खुश हैं। अगर आपको कुछ कमी महसूस हो रही है तो आप दुखी हो जाते हैं। हालांकि दुखी होने की वजह क्या है, वो वजह इतनी बड़ी है भी कि नहीं कि उससे दुखी हुआ जाए, इस बात की जानकारी आपको होती नहीं।
करेक्ट,
छोटी छोटी बातों पे आप दुखी हो जाते हैं, रोने लग जाते हैं और कई बार छोटी छोटी बातों पर इतने खुश हो जाते हैं कि उतनी बड़ी उपलब्धि होती भी नहीं।
बिल्कुल।
तो क्या ये सारा सिर्फ दिमाग का खेल है, साइकोलॉजी का खेल है?
सी, हैप्पीनेस क्योंकि इनर फीलिंग का फिनोमिना है तो साइकोलॉजी का खेल तो है ही।
हाँ।
अनफॉर्चुनेटली साइकोलॉजी हमें बड़ी लेट पढ़ाई जाती है लाइफ में, है ना।
हाँ।
मैं तो चाहता हूँ अगर शिक्षाविद यहाँ पे बैठे हैं, ये तो सेवन्थ एट्थ का सब्जेक्ट होना चाहिए।
हाँ।
अच्छा देखिए, हमारे पास फ़ोन है, मेरी मम्मी को भी पता है कि व्हाट्सएप कैसे यूज़ करना है, और जब इस पे एंड्रॉयड का नया वर्जन आता है ना, तो मेरी माँ भी कहती है इसको अपग्रेड कर दो भाई, नहीं तो मेरा व्हाट्सएप ठीक से चलेगा नहीं।
हम्म। हाँ।
तो जो फ़ोन का ऑपरेटिंग सिस्टम है उसका सबको पता है, और जो हमारा इनर ऑपरेटिंग सिस्टम है, हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम, उसके बारे में किसी को नहीं पता, उसको कैसे अपडेट करना है नहीं पता।
हाँ। उसे अपडेट करने में पिछड़ जाते। हाँ।
चलो आज एक अपडेट करते हैं अगर आप कहें तो।
हाँ बिल्कुल।
<laughs>
लाइव शोज में रिस्क लेना थोड़ा रिस्की रहता है।
नहीं नहीं, आप और मैं करेंगे, और जो ऑडियंस है मैं चाहूँगा आप भी पार्टिसिपेट करें हमारे साथ में।
हाँ। हाँ। हाँ।
आप ऐसा कीजिए, अपने जीवन को ज़रा स्कैन कीजिए और अभी आप कैसा महसूस कर रहे हैं स्केल वन टू टेन पे।
हम्म।
देखिए, खुशी को पाना मुश्किल नहीं है और उसका मैं डेमोन्स्ट्रेशन आपको देना चाहता हूँ।
हम्म।
और इस जो भी हम अभी करेंगे अनुभव, उस अनुभव से जीवन परिवर्तित हो सकता है।
ओके।
एक से दस तक अपनी लाइफ को आप मेजर कीजिए। दस मतलब I am flying in the air, मैं इतना खुश हूं कि बस इससे ज़्यादा दुनिया में कुछ नहीं चाहिए। और एक का मतलब कि बिल्कुल हिलने की भी ताकत नहीं।
हाँ। हाँ।
आप कोई भी नंबर अपने आप को दीजिए, और मैं चाहूँगा हमारे ऑडियंस भी, दर्शक भी अपने आप को एक से दस के बीच में कोई नंबर दीजिए। दे दिया?
तो मैं सात आठ के हाँ।
नहीं, आप मन में रखिए, मन में रखिए, मन आपकी बात है ये, मन की बात।
हाँ। हाँ।
अब मैं क्या चाहूँगा, एक सांस लीजिए और जैसे सांस छोड़े आंखें बंद कर लीजिए। मैं चाहूँगा दर्शक भी अपनी आंखें बंद कर लें, आंखें बंद कर लीजिए।
हम्म।
अब मैं चाहूँगा कि आप एक ऐसे व्यक्ति के बारे में सोचिए जिन्होंने आपके जीवन में बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन किया है, जिन्होंने आपके जीवन को यहाँ तक पहुँचाने में कुछ बहुत कंट्रीब्यूशन किया है।
हम्म। हम्म।
अगर वो अभी धरा पे रहें तो और भी अच्छा है।
हम्म।
सोच लिया आपने?
डन।
बहुत बार ऐसा होता है कि जिन लोगों को हम मन से कृतज्ञ होना चाहते हैं, ग्रेटिट्यूड एक्सप्रेस करना चाहते हैं, हम कई बार नहीं कर पाते।
हम्म। हम्म।
आज मैं वो मौका आपको देना चाहता हूं। आंखें बंद करके रखिए और जिसका भी आपने मन में ध्यान किया है उनको आप जोर से पहले तो गले मिलिए और उन्हें कहिए कि मैं हमेशा से आपको ना धन्यवाद करना चाहता था, आपने मेरे जीवन के लिए जो किया, मेरे लिए जो किया है, मैं जहां भी पहुंचा हूं, अगर आप सही मायने में सही समय पे कंट्रीब्यूशन ना देते तो मैं यहाँ नहीं होता।
हाँ। हम्म।
मैं आपको अपने हृदय से कृतज्ञता व्यक्त करना चाहता हूँ आपको। I want to thank you, I want to express my gratitude. और आप उनको गले पकड़ के रखिए।
है ना? और और ऐसा हमारे कल्चर में है, हम आई लव यू नहीं बोलते हैं अपने माँ बाप को, हम उनको थैंक नहीं करते हैं उन्होंने हमारे लिए क्या क्या किया।
हम्म।
हम अपनी वाइफ्स को नहीं करते हैं थैंक्स कि आपकी वजह से मुझे रोज़ सुबह मैं हाथ डालता हूँ ना तो मुझे धुले हुए जुराब मिलते हैं, हम उनको थैंक नहीं करते हैं। हम भगवान को थैंक नहीं करते हैं कि मैं रात को सोया था, सुबह उठा, ना भी उठता तो मैं क्या कर लेता, लेकिन आपकी वजह से मैं उठा हूँ तो सच अ वंडरफुल डे, मैं आपके लिए धन्यवाद करना। तो मैं चाहता हूँ कि आप वो धन्यवाद करें आज जिनसे आप मिल रहे हो। और अब एक बार फिर से गले मिलें ज़ोर से, और जब आप उनसे बात करेंगे आज जिनका भी बारे में आपने सोचा, आप एक्सप्रेस कीजिएगा ग्रेटिट्यूड को, लेकिन अभी मैजिक होने वाला है।
हाँ। हाँ। ओके।
अब मैं क्या चाहूँगा, और मैंने ये एक्सरसाइज हज़ारों लोगों के साथ में की है, डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ में की है।
हाँ। हम्म।
आपने जो अपने आप को एक से दस की स्केल पे तोला था ना, मैं चाहूँगा एक बार फिर से आप अपने आप को स्कैन कीजिए और देखिए कि क्या, चाहे वो पॉइंट वन परसेंट आपका हैप्पीनेस स्केल ऊपर हुआ है, क्या हुआ है।
हम्म। हाँ। It it has gone from seven to ten automatically.
<laughs> तो दर्शकों से भी आप भी ज़रूर इनसे शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स में।
This was very interesting.
So gratitude, just एक चीज पकड़ लीजिए, ग्रेटिट्यूड, क्योंकि जब हम ग्रेटिट्यूड का एटीट्यूड रखते हैं ना, हम ये नहीं देखते कि मेरे जीवन में क्या क्या मिसिंग है, सारा रोना ही इसका है।
हम्म। हम्म।
मैं ये देखता रहता हूँ कि मेरे पास क्या नहीं है, ये नहीं देखता हूँ कि मेरे पास क्या है।
हाँ। बिल्कुल।
और अगर हम सिर्फ ये रियलाइज करने लग जाएं तो आई थिंक जीवन में सेवन टू टेन हैप्पीनेस तो वैसे ही आ जाएगी।
हम्म।
And this is what essence of engineering happiness is.
बिल्कुल।
Happiness is by choice.
हाँ।
If you choose to be, you can become happy.
बिल्कुल, अगर आपकी इच्छा है तो आप ये बन सकते हैं और ये पूरी तरह से साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट है, साइकोलॉजिकल सर्कल है। अगर आप चाहते हैं तो आप खुश हो सकते हैं, इसके पीछे बाहर से कोई ताकत नहीं आएगी, आपके अंदर से एक आवाज़ निकलेगी। बहुत ही आ, आ, शानदार और गहरी जानकारी आपने हमारे साथ, हमारे दर्शकों के साथ साझा की और उम्मीद है कि इस प्रोग्राम के ज़रिए हमारे दर्शक भी अपने आप को खुश रहना कम से कम सीख पाएंगे और आने वाले वक्त में जो भी परिस्थितियाँ आपके जीवन में आती हैं कम से कम आप हार नहीं मानेंगे और एक अंदरूनी प्रसन्नता का जो अनुभव है, जो हमारे आज के कार्यक्रम का विषय भी है, उससे आपकी अनुभूति ज़रूर होगी। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर अरुण भारद्वाज, आप इस खास कार्यक्रम में आए, इतनी शानदार जानकारी आपने हमारे साथ साझा की। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत थैंक यू.
धन्यवाद, आप सबकी बड़ी खुश जिंदगी की मैं अभिलाषा रखता हूँ। नमस्कार।
आज की बात के इस खास कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही, दीजिए इजाज़त, नमस्कार।